इस वीडियो के अंदर गाइस बात करने वाले हैं हम लोग quant small cap fund का रिव्यू करने वाला हूं। क्या 2024 के अंदर अगर आपको एसआईपी करनी है, लमसम इन्वेस्टमेंट करना है, तो क्या ये स्मॉल कैप फंड आप लोगों के लिए बेस्ट है कि नहीं है? पिछले एक साल से मैं खुद इसके अंदर जो है एसआईपी कर रहा हूं, तो मैं अपनी पर्सनल यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखाने वाला हूं। टॉप क्लास के कौन से स्मॉल कैप फंड है जिसको आप कंसिडर कर सकते हैं, nippon और एचडीएफसी के साथ में भी इसको कंपेयर करेंगे, यानी कि पूरी जानकारी मिलने वाली है आपको एक ही वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, सबसे पहले मेरी एसआईपी का परफॉर्मेंस। मैंने जो यहाँ पे स्टार्ट किया था वो ऑलमोस्ट दिसंबर 2022 से स्टार्ट किया था। पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की मेरी यहाँ पे एसआईपी अभी राइट now जो है कंटिन्यू चल रही है, और भी अकाउंट्स है जिसके अंदर कुछ लार्ज अमाउंट के अंदर भी चल रही है। तो यहाँ पे आप रिटर्न्स वगैरह दे सकते हो, 35% का मुझे एब्सोल्यूट यहाँ पे रिटर्न मिल चुका है। और मैं अगर मैं एक्सआईआर वगैरह की बात करूँ तो 44% से भी ज्यादा का एक्सआईआर इसके यहाँ पे निकल चुका है। तो देखिए गाइस, पहले अगर हम लोग सिंपली क्वांट एएमसी की बात करें तो बताना चाहूंगा क्वांट एएमसी काफी ज्यादा पुरानी नहीं है। पहले एस्कॉर्ट म्यूचुअल फंड चला करता था, 2018 के अंदर क्वांट एएमसी ने यहाँ पे टेक ओवर किया एस्कॉर्ट म्यूचुअल फंड्स को, और उसी के बाद में इनके जितने भी स्मॉल कैप है, ईएलएस फंड्स है, मल्टी एसेट जो फंड्स है, उसके अंदर काफी ज्यादा जो है सभी ने यहाँ पे आउट परफॉर्म करके दिया है, दिया है मार्केट के अंदर। तो देखिए गाइस, अगर यहाँ पे मैं एयूएम साइज जो है वाइज अगर मैं बात करूं यहाँ पे क्वांट को लेकर, तो क्वांट राइट now जो है 8 नंबर के ऊपर आता है, जिसके अंदर यहाँ पे अभी तक जो है 11,000 करोड़ से भी ज्यादा का पैसा लगा हुआ है। एयूएम से एटलीस्ट आपको ये पता लग जाता है कि कौन सा फंड कितना ज्यादा पॉपुलर है, कितने लोगों ने इन्वेस्ट किया है। अगर यहाँ पे मैं क्वांट की बात करूं, जस्ट एक साल पहले सितंबर 2022 के समथिंग ही इसका जो एयूएम साइज था वो केवल 1910 करोड़ रुपए का था। तो आप देख सकते हो कितना बड़ा जंप लगा है, 1900 करोड़ से लेकर 11,000 करोड़ का जंप। जी हाँ, इवन गाइस अगर आप क्वांट की कोई सी भी स्कीम उठा लो, उसके अंदर अगर आप देखोगे तो quant small cap के अंदर ही यहाँ पे सबसे ज्यादा पैसा लगा हुआ है। अगर गाइस इसके मैं पिछले 3 सालों के रिटर्न को यहाँ पे कंपेयर करना चाहूँ nippon के साथ और एचडीएफसी के साथ में, जिन्होंने इस साल भी जो है सबसे हाईएस्ट रिटर्न निकाल के दिया nippon ने, जी हाँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले 3 महीने का, 6 महीने का, 1 साल का, 3 साल का और 5 साल का रिटर्न। अगर 1 साल की बात करूं तो क्वांट ने 50% से भी ज्यादा का एब्सोल्यूट रिटर्न निकाल के दिया है, nippon ने 52% का, एचडीएफसी ने 47% का। पिछले 5 सालों को अगर आप सीएजीआर भी कंपेयर करते हैं तो 34% सबसे हाईएस्ट निकल के आता है पूरी की पूरी स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर। इवन गाइस अगर आप एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो क्वांट के अंदर थोड़ा सा ज्यादा मिलेगा, 0.77% का आपको डायरेक्ट जो है स्कीम वाली के अंदर देखने को मिल जाएगा। nippon की बात करूँ तो 0.69 का देखने को मिलता है, एचडीएफसी के अंदर आपको 0.733 का देखने को मिलता है। तीनों ही फंड्स के अंदर, यानी स्मॉल कैप में आप जो भी ले लो एक्टिव म्यूचुअल फंड, सभी में 1% का एग्जिट लोड होता है अगर आप एक साल के पहले क्विट करना चाहते हो। एसआईपी की बात करूं, मिनिमम यहाँ पे 1000 की और लमसम 5000 रुपये मिनिमम इन्वेस्टमेंट है। nippon के अंदर 1000 का है और एचडीएफसी के अंदर आप सौ से भी, सौ रुपए से भी यहाँ पे शुरुआत वगैरह कर सकते हो। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिस्क रेशियो की बात करूँ तो यहाँ पे थोड़ा सा यार गेम चेंज हो जाता है। क्वांट के अंदर आप देखोगे तो स्टैंडर्ड डिविएशन और बीटा आपको एक के यहाँ पे जो है पार मिलने वाला है, यानी यार ये थोड़ा सा यहाँ पे रिस्की फंड बन जाता है। जबकि आप nippon India के अंदर बीटा देखोगे तो एक के अंदर है, एचडीएफसी स्मॉल कैप में भी एक के अंदर है।
और स्टैंडर्ड डिविएशन यानी कि जो वॉलेटिलिटी है बेसिकली यहाँ पे इस फंड की, वो भी आपको थोड़ी सी हाई देखने को मिल जाती है। अगर गाइस यहाँ पे मैं पोर्टफोलियो का कंपैरिजन करना चाहूँ यहाँ पे nippon और एचडीएफसी के साथ में, तो अगर आप टॉप तीन सेक्टर यहाँ पे उठाते हो तो क्वांट ने बेसिकली फाइनेंशियल, एनर्जी और हेल्थ केयर में इन्वेस्ट कर रखा है, nippon ने कैपिटल गुड्स, फाइनेंशियल सर्विसेज के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है और एचडीएफसी ने भी जो है सर्विसेज हो गया, कैपिटल गुड्स हो गया और फाइनेंशियल के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है। अगर आप मान लीजिए दो फंड को भी यहाँ पे कंसिडर करते हो तो यहाँ पे अच्छी बात है, ज्यादा ओवरलैपिंग देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि तीनों के अंदर ही होल्डिंग अगर आप देखोगे स्मॉल कैप कंपनीज की, आपको सभी जो है different different small cap companies मिलने वाली है। इवन गाइस इस फंड की यहाँ पे मैं रैंकिंग की भी बात करूँ तो यहाँ पे क्रिसिल ने थोड़ा सा यहाँ पे जो है रैंकिंग इसका घटा दिया है। लास्ट ईयर ऑलमोस्ट 5 स्टार के समथिंग इसका रेटिंग था, इस साल स्टिल यहाँ पे 3 स्टार का रेटिंग इसको यहाँ पे मिला हुआ है। इवन अगर मैं प्राइवेट जैसे वेबसाइट ईटी मनी हो गया, पेटीएम मनी हो गया, ये लोग भी रैंकिंग वगैरह देते हैं तो उसके अकॉर्डिंग भी अगर मैं बात करूँ तो सेकंड नंबर की इसको यहाँ पे रैंकिंग वगैरह मिली हुई है। प्लस अगर आप कंसिस्टेंसी ऑफ रिटर्न के अंदर देखेंगे तो इसको 5 स्टार का एक्सीलेंट रेट मिला हुआ है और प्रोटेक्शन फ्रॉम वॉलेटिलिटी के अंदर इसको पुअर रेटिंग यहाँ पे मिली हुई है। इवन गाइस अगर आप वैल्यू रिसर्च की भी रेटिंग देखेंगे तो यहाँ पे आपको 3 स्टार की just like the CRISIL rating देखने को मिल जाएगी। तो गाइस अगर आप रैंक विद इन द कैटेगरी भी यहाँ पे कंपेयर करते हैं तो 3 साल 5 साल के अंदर आपको डेफिनेटली ये फर्स्ट नंबर के ऊपर देखने को मिलेगा जिसने सबसे हाईएस्ट रिटर्न निकाल के दी है। पिछले 10 सालों का भी सीएजीआर आप देख सकते हैं 20% से भी ज्यादा का सीएजीआर यहाँ पे निकल के आता है। इवन गाइस इस फंड के अंदर यहाँ पे हमेशा आपको एसआईपी करना चाहिए, कभी भी लमसम के अंदर ऑब्वियसली बात है स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एसआईपी के रूप में भी अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो पिछले 5 सालों के अंदर 47% का आपको एनुअलाइज रिटर्न देखने को मिल जाता है और पिछले 10 सालों के अंदर 26% से भी ज्यादा का आपको सीएजीआर देखने को मिल जाता है। इस कंपनी के गाइस अगर मैं पोर्टफोलियो की बात करूं तो वैसे तो मैंने आपको टॉप 5 कंपनीज ऑलरेडी दिखा चुका हूं, होल्डिंग्स दिखा चुका हूं, लेकिन यहाँ पे अगर आप वैसे देखेंगे लार्ज कैप 18% का है, मिड कैप 7% का है, स्मॉल कैप ऑब्वियसली बात है सबसे ज्यादा 46% का है और कुछ अदर सिक्योरिटी के अंदर भी इन्वेस्टमेंट है। तो यहाँ पे जो है 94 समथिंग जो है यहाँ पे स्टॉक्स है और जबकि आप कैटेगरी के अंदर देखेंगे यानी कि स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर तो वहां पे एवरेज जो है 80 का स्टॉक्स रहता है। इसके अलावा अगर आप सेक्टर वाइज यहाँ पे होल्डिंग देखेंगे तो सबसे ज्यादा यहाँ पे जो है फार्मास्यूटिकल कंपनी के अंदर 10% का कंट्रीब्यूशन ये लेता है। इसके अलावा न्यू एज कंपनी जैसे कि जियो फाइनेंशियल सर्विसेज हो गया, बिकाजी फूड जो कि आईपीओ अपना लेकर के आया उसके बाद में धमाल मचाया इसने, ऐसे कई सारे यहाँ पे आपको स्टॉक्स वगैरह जो है देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस अगर आप ओवरऑल टॉप 10 होल्डिंग्स देखेंगे तो रिलायंस हो गया, बीएसई लिमिटेड हो गया, जियो फाइनेंशियल सर्विसेज, बिकाजी हो गया, आरआईबी हो गया, हिंदुस्तान कॉपर हो गया, अरविंद लिमिटेड हो गया, अडानी पावर हो गया और पीएनबी बैंक हो गया। तो देखिए गाइस अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे समराइज करना चाहूँ तो पॉपुलरिटी वाइज, रिटर्न्स वाइज और अगर आप रेटिंग वाइज भी देखेंगे जितनी भी एजेंसीज मैंने आपको बताई उसके अकॉर्डिंग डेफिनेटली आप quant small cap को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं अगर आप एसआईपी करना चाहते हैं। इसके अलावा nippon और एचडीएफसी भी यहाँ पे अच्छे खासे हैं। nippon ने भी जो है इस साल क्वांट को भी यहाँ पे बीट किया है, मतलब इतना ज़्यादा मार्जिन नहीं है, 50% का है, 51% का है, यानी एक डेढ़ परसेंट का मार्जिन है। लेकिन यहाँ पे भी अच्छा खासा अगर आप लॉन्ग टर्म पे भी देखते हैं तो काफ़ी अच्छे जो है nippon ने भी यहाँ पे रिटर्न्स वगैरह निकाल के दिए हैं। तो यहाँ पे आपको हमेशा दो स्मॉल कैप को लेके इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। और जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इसमें दोनों के अंदर आपको ज़्यादा ओवरलैपिंग वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। तो guys hope you like this video. अगर आप भी डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स यानी कि कमीशन फ्री म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उससे सपोर्टेड जितने भी ऐप्स के लिंक्स है वो भी मैंने आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, जहाँ पे आप जीरो कॉस्ट के ऊपर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपके कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं लगेंगे। बाकी अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.